नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बहुत पहले से जो आयकर विभाग है यानी कि इनकम टैक्स है, जो है आपको एक नोटिस दे रहा है और बोल रहा है कि आपका जो पैन कार्ड है ना उसको आधार से लिंक कर लीजिए। तो आप सभी जानते हैं कि इसका जो लिंकिंग था पहले जो है आप फ्री ऑफ कॉस्ट में इसको कर सकते थे, लेकिन सरकार जो है बाद में इसके लिए पेनाल्टी भी लगा दी है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैंने वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था कि 31 जून 2022 के बाद अगर आप अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक करना चाहते हैं तो उसके लिए जो है आपको एक हज़ार रुपये का जो है पेमेंट देना होगा। तो सरकार उस समय बोली थी कि एक हज़ार रुपये पेमेंट देकर आप जो है 31 मार्च 2023 तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि अभी जो है 31 मार्च तो नियरेस्ट है, मतलब वीडियो तो हम उनतीस तारीख को शूट कर रहे हैं और वीडियो हो सकता है कल मिलो परसों मिलो, लेकिन यहाँ पे आपका जो लास्ट डेट है 31 मार्च 2023 तक रखा गया था, लेकिन अभी इसको बढ़ा दिया गया है। वैसे तो आप सभी जानते हैं कि अब जो है थर्टी जून 2023 तक इसको कर दिया गया है। लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि कह रहे हैं कि इसका जो लिंकिंग का जो काम है वो कम्प्लीटली फ्री हो गया है, फ्री में पैन कार्ड को जो है आसानी से यहाँ पे आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं। तो उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे कि आखिर जो डेट बढ़ाया गया है उस नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है, क्या आपको एक हज़ार रुपया नहीं देना होगा, कम्प्लीटली आप फ्री में कर सकते हैं। क्योंकि ऐसे भी कई सारे लोग जो है यहाँ पे अफवाह फैला रहे हैं और बहुत सारे जो है अलग-अलग तरीका भी आपको बताया जा रहा है, जो तरीका लीगल है कि नहीं है उसके रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए कि मेरे पास जो है एक नोटिफिकेशन है जो कि खुद यहाँ पे आयकर विभाग के द्वारा ट्विटर हैंडल के माध्यम से जारी किया गया है। आप यहाँ पे देखेंगे तो इन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि अब अपना जो पैन कार्ड है ना उसको आधार से आप लिंक थर्टीन जून 2023 के पहले क-, मतलब कर सकते हैं, यानी कि थर्टी जून 2023 तक आप कर सकते हैं। उसके बाद आपको मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इन्होंने भी क्लियर, क्लियर कर दिया है कि उसके बाद हो सकता है कि आपको मौका ना दिया जाए। तो अभी जो है 31 मार्च से इसका जो डेट है बढ़ाकर थर्टी जून 2023 कर दिया गया है। अब रही कि आप सभी जानते हैं कि अगर आप भी अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हैं तो उसके लिए जो है आपको एक हज़ार रुपये का जो है पेनाल्टी देना होगा। तो इसके लिए इन्होंने बोला हुआ है कि पेनाल्टी तो अभी भी आपको देना होगा, जैसे कि पहले जिस तरह से आपको देना पड़ रहा था, जैसे कि आप पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक करने जाएंगे तो वहाँ पे जो है आपको फ़ी पेमेंट करना होता है, यानी कि एक हज़ार रुपये का जो है आपको पेनाल्टी देना होता है। उसके बाद ही आपका जो पैन कार्ड है ना वो आधार से लिंक हो पाएगा। उस पर मेरा प्रॉपर वीडियो है, आप नहीं देखे हैं तो जाकर चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको हम बता दें कि ये सब जो अफवाह चल रहा है कि आप फ्री में कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, वैसे कर सकते हैं, कोई भी जो है सही तरीका नहीं है। अगर आपके पास भी पैन कार्ड है, अभी तक आपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं किया हुआ है, आपने गलती किया हुआ है किसी भी कारण, तो अब जो है एक हज़ार रुपये का जो है पेनाल्टी देकर अपने पैन कार्ड को जो है आधार कार्ड के साथ लिंक करना पड़ेगा। आप लिंक नहीं करते हैं तो समझिए आपको जो है आने वाले फ्यूचर में क्या-क्या समस्या देखने को मिलेगा।
आप सभी जानते हैं कि पैन कार्ड जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आपको बैंक में खाता खुलवाना हो, इवन और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपको टैक्स पे करना है, किसी प्रकार का कोई टीडीएस आपका कटा हुआ है उसको रिफंड लेना है, या फिर और भी बहुत सारे काम होते हैं जो काम आप पैन कार्ड इनवैलिड हो जाएगा तो आप नहीं कर सकते हैं अगर आप लिंक नहीं करते हैं। क्योंकि आयकर विभाग जो है कई बार आपको इसके रिगार्डिंग जानकारी दे रहे हैं, बता रहे हैं कि अपने पैन कार्ड को जो है आधार कार्ड से लिंक कर लीजिए, चूँकि आपका जो पैन कार्ड है वो इनवैलिड ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में दोस्तों आपको बता दें कि कोई भी ऐसा तरीका फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है कि आप फ्री में जो है अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक कर लेंगे, ऐसा कोई भी तरीका नहीं है। आपको जो है एक हज़ार रुपये का पेनाल्टी देकर ही अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करना है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि चेक भी नहीं कर पाते हैं कि उनका जो पैन कार्ड है आधार कार्ड के साथ लिंक है कि नहीं है। तो उसको चेक करने के लिए ईजी प्रोसेस है। आपको करना क्या है, ई फिलिन जो है सर्च करना है अपने कंप्यूटर के ब्राउजर में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस पोर्टल को ओपन करेंगे तो आपको जो है देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आधार लिंकिंग स्टेटस है, एक बटन मिलेगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड नंबर को डालकर चेक कर सकते हैं। अगर यहाँ पे ऑलरेडी जो है लिंक दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि आपका जो पैन कार्ड है आधार से पहले से ही लिंक हो चुका है। अगर लिंक नहीं है तो उस कंडीशन में आपको जो है पेमेंट हज़ार रुपये का करके, यानी कि जो पेनाल्टी है वो देकर अपना जो पैन कार्ड है उसको जो आधार कार्ड के साथ यहाँ पे लिंक करना है। तो इसलिए हम यही कहना चाहेंगे कि अगर आपके पास भी पैन कार्ड है, उस पैन कार्ड का आप लाभ भविष्य में लेना चाहते हैं तो ज़रूर उसको आधार से लिंक करवा लें, ठीक है। लिंक कराने का एक वीडियो है, उस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं, या फिर यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो हैं जिसके माध्यम से आपको पता चलेगा कि किस तरह से आप अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक कर सकते हैं ईजिली। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।